एक प्रयास सामान्य ज्ञान के अंतर्गत आज के पाँच महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आदित्य एल वन से लिए गए हैं, जिसमें पहला प्रश्न है, इसरो द्वारा आदित्य एल वन को किस स्थान से प्रक्षेपित किया गया? उत्तर है, इसरो द्वारा आदित्य एल वन को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से 2 सितंबर 2023 को ग्यारह बजकर पचास मिनट पर प्रक्षेपित किया गया। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई प्रश्न इससे पूछे जाएँगे, तो सभी प्रश्नों को आपने बड़ी ध्यान से सुनना है और समझना है। आज का दूसरा प्रश्न है, आदित्य एल वन को किस प्रक्षेपण यान से प्रक्षेपित किया गया? और इसका उत्तर है कि आदित्य एल वन को P S L V C fifty seven प्रक्षेपण यान से प्रक्षेपित किया गया है। ये बार बार पूछ लिया जाता है। अगर आप पिछले प्रश्नों को देखेंगे तो ऐसे प्रश्न बहुत अधिक पूछे जाते हैं। देखिए, पी एस एल वी का विस्तारित रूप क्या है? तो पी एस एल वी का विस्तारित रूप पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान है। प्रश्न चार देखिएगा, आदित्य एल वन की मिशन निदेशक कौन है? तो उत्तर है कि आदित्य एल वन की मिशन निदेशक डॉक्टर निगार सांझी हैं। अब देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसलिए इन जो जैसे ये आदित्य L one mission launch किया गया, ये भारत का पहला सूर्य मिशन है, तो ये प्रश्न आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बन जाता है कि इसके निदेशक कौन हैं। प्रश्न पाँच है कि आदित्य एल वन को आदित्य एल वन को पृथ्वी से कितनी दूरी एवं किस बिंदु पर स्थापित किया गया जाएगा? उत्तर है, आदित्य एल वन को पृथ्वी से पंद्रह लाख किलोमीटर की दूरी पर लग्रांजे बिंदु एल वन पर स्थापित किया जाएगा। इसमें सूर्य से पृथ्वी से कितनी दूरी पर एल वन को स्थापित किया जाएगा? तो पंद्रह लाख किलोमीटर इसका उत्तर होगा। और इन पाँच प्रश्नों के साथ आज का महत्वपूर्ण विचार, everything is easy when you are busy but nothing is easy when you are lazy. जब आप व्यस्त होते हैं तो सब कुछ आसान होता है, लेकिन आलसी होने पर कुछ भी आसान नहीं होता। और ये विचार स्वामी विवेकानंद जी का है, जो कि।